नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों, Indian Army की तरफ से एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है और ये बहुत बड़ी खबर के साथ साथ आपके लिए एक बहुत बुरी खबर भी साबित हो सकती है। तो दोस्तों, आज की इस भर्ती में हम Indian Army की ये जो खबर आई है इसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा आगे की वीडियो में। तो वीडियो को छोड़कर कहीं मत जाइएगा, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है आपके लिए, क्योंकि दोस्तों ये बहुत बड़ी खबर है, आपको पता होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके लिए बताने जा रहा हूं कि जो अखबार की ये जो क्लिप है ये आप देख सकते हैं यहाँ पर नागौर पत्रिका, यानी कि दोस्तों राजस्थान पत्रिका की ये खबर है और आप यहाँ पर डेट भी देख सकते हैं, बुधवार 20 मई 2020। तो नागौर पत्रिका की ये 20 मई 2020 की बहुत ही बड़ी खबर है जो कि Indian Army से रिलेटेड है। तो चलिए दोस्तों, इसकी मैंने एक क्लिप लेके रखी हुई है आपके लिए, तो उसमें उसकी सहायता से मैं आपको अच्छे से समझा सकता हूँ और ये जो बुरी खबर है इससे निकलने का भी तरीका मैं आपके लिए बताऊँगा। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो हम आ जाते हैं अपनी क्लिप में जो हमने लेके रखी हुई है इस समय। तो दोस्तों, आज की जो खबर है इसमें बताया जा रहा है कि अब नागौर में नहीं होगी सेना भर्ती। तो दोस्तों, नागौर जो है एक राजस्थान का एक ज़िला है जहां पर अब क्या है कि कोई भी सेना भर्ती नहीं होगी। तो यहां से आप डरिएगा नहीं कि नागौर में भर्ती नहीं होगी तो आपके ज़िले में भी भर्ती नहीं होगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो इस न्यूज़ के बारे में मैं आपके लिए डिटेल में बताऊंगा। अगर आपने ये वीडियो पूरी नहीं देखी तो हो सकता है कि आप इसी तरह की किसी अफवाह में फंस जाए और अपनी तैयारी के लिए छोड़ दें, जिससे क्या होगा कि अगर आप तैयारी नहीं करेंगे तो आपके ज़िले में जब भर्ती निकलेगी तो आप उसमें सेलेक्ट नहीं हो पाएंगे। तो दोस्तों, अब नागौर में नहीं होगी कोई भर्ती। तो इसके बारे में आपको बता देना चाहता हूं कि जयपुर जेडआरओ ने नागौर ज़िले का जैतपुर एआरओ में शामिल करने के लिए आर्मी हेडक्वार्टर प्रस्ताव भिजवाया था, जो से अब मंजूरी मिल गई है। तो दोस्तों, जो जयपुर जेडआरओ है, जेडआरओ को बोलते हैं हम जोनल रिक्रूटिंग ऑफिस। तो जयपुर जेडआरओ ने नागौर जिले को जोधपुर एआरओ में शामिल करने के लिए आर्मी हेडक्वार्टर के लिए क्या था, एक प्रस्ताव भिजवाया था, जिसके लिए अब मंजूरी मिल चुकी है। अकेले नागौर जिले से दोस्तों होते हैं अट्ठाईस हज़ार युवा भर्ती में शामिल। तो अकेले नागौर जिले से अट्ठाईस हज़ार युवा प्रतिवर्ष भर्ती में शामिल होते हैं। तो ये नागौर के जो कैंडिडेट्स होंगे जो आर्मी में भर्ती होना चाहते हैं उनके लिए एक बहुत ही बुरी खबर साबित हो सकती है दोस्तों।
तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अकेले नागौर जिले से होते थे अट्ठाईस हज़ार तक आवेदन। तो इसमें मैं आपके लिए कुछ मेन मेन पॉइंट्स हैं जिनको पढ़ के बताऊंगा, पूरा पढ़ के नहीं बताऊंगा क्योंकि वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं सेना भर्ती को लेकर अकेले नागौर जिले में अट्ठाईस हज़ार युवा आवेदन करते थे। एक जिले से इतनी बड़ी संख्या को देखते हुए नागौर जिला मुख्यालय स्थित राजकीय स्टेडियम में सेना भर्ती प्रक्रिया की गई थी ताकि इन हजारों युवाओं को दूसरे जिले में आने से परेशानी ना हो। लेकिन अब नागौर को जोधपुर परीक्षाओं को नागौर को जोधपुर एआरओ में शामिल करने से नागौर जिले के युवाओं को बेहद परेशानी होगी। गौरतलब है कि जोधपुर एआरओ के अंतर्गत होने वाली सेना भर्ती में भाग लेने के लिए दस जिलों के युवाओं की संख्या पैंतीस हज़ार के पार है। ऐसे में नागौर के अट्ठाईस हज़ार युवा और इसमें शामिल होने से यह संख्या तिरसठ हज़ार तक पहुंच जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो ऐसा हुआ था कि जयपुर जेडआरओ ने नागौर जिले को जोधपुर एआरओ में शामिल करने के लिए आर्मी हेडक्वार्टर को प्रस्ताव भेजा था, जो कि अब मंजूर हो गया है। और अभी क्या होगा कि नागौर जिले में जो अभी तक भर्ती होती थी वो नागौर जिले में ना होकर जयपुर जेडआरओ के अंतर्गत आने वाले जोधपुर एआरओ में भर्ती होगी। तो इससे क्या होगा दोस्तों कि नागौर जिले के अभ्यर्थी जो ज़्यादा सेलेक्ट होते थे अब उनकी संख्या में भी कुछ कमी आएगी। तो पहले दोस्तों यहाँ पर जो क्या था कि पूरे पेपर वगैरह और जो भी था सब नागौर में ही होता था। तो इससे क्या था कि नागौर के ज़िले के जो युवा थे इस भर्ती में आसानी से शामिल हो सकते थे। तो इससे दोस्तों मैं आपको एक बात और बता देना चाहता हूँ कि अभी भी समय है, अगर जनप्रतिनिधि जनप्रतिनिधि प्रयास करे तो हो सकती है नागौर में भर्ती रैली दोबारा से। तो इसमें क्या है दोस्तों, जो आपके शहर के जनप्रतिनिधि हैं जैसे कि मिनिस्टर्स हो गए और बड़े-बड़े जो नेता हैं, ऑफिसर्स हैं, अगर वो आर्मी हेडक्वार्टर में बात करें तो अभी भी आपका क्या है जो काम बन सकता है और दोबारा से नागौर ज़िले में जो रैली भर्ती है वो हो सकती है। तो दोस्तों इसको भी मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। कोरोना के चलते अभी तक राजस्थान के विभिन्न जिलों में होने वाली सेना भर्ती रैली को लेकर टाइम शेड्यूल जारी नहीं किया गया है। इसका कारण अभी तक राजस्थान में कहीं भी सेना भर्ती के लिए आवेदन नहीं हो पाए हैं, इसलिए अब भी समय है, यदि जनप्रतिनिधि नागौर सेना भर्ती की रैली को नागौर में ही करवाने को लेकर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस तथा आर्मी हेडक्वार्टर दिल्ली में अपनी मांग रखें तो संभव है कि सेना भर्ती को रैली नागौर में कराई जा सके। यदि इस बार यह सेना भर्ती जोधपुर एआरओ के तहत होती है तो आगे से नागौर में सेना भर्ती होने की उम्मीद कम रहेगी। तो दोस्तों यहाँ पर बताया ये जा रहा है कि अभी भी क्या है कि राजस्थान में कोरोना वायरस के चलते कोई भी आवेदन सेना भर्ती के लिए नहीं लिए जा रहे हैं। तो इससे क्या है कि अभी नागौर की जो भर्ती जोधपुर एआरओ में होने वाली है उसमें भी बहुत ज़्यादा टाइम है, तो वो भर्ती भी अभी नहीं होगी।
तो इसमें क्या है दोस्तों, इस खबर में अभी ये जो क्लिप है यहाँ पर आप देख रहे हैं, इसमें क्या है कि दोस्तों अगर जनप्रतिनिधि प्रयास करें और आर्मी हेडक्वार्टर और डिफेंस मिनिस्ट्री से, मतलब आपके शहर के जो विधायक हैं, सांसद हैं, अगर डिफेंस मिनिस्टर में डिफेंस मिनिस्ट्री में जाकर बात करें कि जो भाई नागौर की भर्ती है वो नागौर में ही होने दें, उसको जोधपुर में ना करवाएँ, तो अभी भी बात आपकी बन सकती है और नागौर की भर्ती नागौर में दोबारा से हो सकती है। और दोस्तों एक बात यहाँ पर और बता देना चाहता हूँ कि एक बार अगर नागौर से भर्ती बाहर चली गई तो फिर नागौर में भर्ती जो है वो होने के चांसेस बहुत कम ही होंगे। और दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ मैं आपके लिए कि जोधपुर एआरओ में पहले से दस ज़िले अब हुए ग्यारह। जोधपुर एआरओ जो है उसमें पहले से ही दस ज़िले हैं, अभी हो गए नागौर को मिला के ग्यारह ज़िले। जोधपुर एआरओ की ओर से करवाई जाने वाली भर्ती में, सेना भर्ती में पहले से दस जिले शामिल हैं। इनमें जोधपुर, पाली, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, जैसलमेर, बाड़मेर, सिरोही व जालौर डिस्ट्रिक्ट शामिल हैं। इस बार से नागौर जिले को भी शामिल कर दिया गया है। तो जोधपुर एआरओ में दोस्तों ऑलरेडी दस जिलों के युवा भर्ती देख से देखते थे, अभी नागौर को भी उसमें अगर शामिल कर दिया गया है तो अभी हो गए हैं ग्यारह जिले, जिससे क्या होगा कि भीड़ भाड़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और युवाओं को आर्मी में सिलेक्शन पाना हो जाएगा बहुत ही ज़्यादा कठिन। तो दोस्तों वीडियो में बस इतना ही था, ये बहुत बड़ी खबर थी आपके लिए देना। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब करें और हमारे जो जो ये वीडियो है इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये जो वीडियो है ये पूरी इंडिया में फैले और नागौर की भर्ती नागौर के नागौर में ही होने में सफल हो सके। तो दोस्तों ये है आपके भाई का चैनल ShivaOnlineClasses. यहाँ पर क्या है दोस्तों, आप YouTube में जाकर सर्च करेंगे ShivaOnlineClasses तो इस तरह का आइकॉन बन के आएगा और यहाँ पर एक सब्सक्राइब का बटन होगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें, क्योंकि दोस्तों मैं अपने चैनल पर आर्मी से रिलेटेड पूरी वीडियोस लेकर आता रहता हूं। तो उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार।